हेलो बच्चों, Class-8 सब्जेक्ट Hindi आपका जो पहला लेसन बना था उसका अब ये क्वेश्चन आंसर है दूसरे वीडियो में। देखिए पहला क्वेश्चन आपका क्या है, कविता में चित्रित चांदनी रात के सौंदर्य का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। इसका आंसर है, कविता में चांदनी का सौंदर्य करने के लिए रात में चंद्रमा के प्रकाश मोती के समान फैला हुआ बताया गया है, जिससे सुबह होने पर सूर्य का प्रकाश समेट लेता है। दूसरा क्वेश्चन, जल और थल में चांदनी बिछी होने का क्या अर्थ है? जल थल में चाँद का प्रकाश फैला हुआ है, उसी को यहाँ कवि ने चांदनी बिछी की संज्ञा दी है। अब आपका तीसरा क्वेश्चन है, कविता के अनुसार प्राकृत में विभिन्न भिन्न भिन्न रूपों का वर्णन कीजिए। प्राकृत के भिन्न भिन्न रूप धरती और आकाश, प्रसन्नता, शांत भाव वाली नदियाँ, सुबह का सूर्य निकलना आदि। चौथा देखिए, आप कैसे कह सकते हैं कि कवि प्राकृत प्रेमी है? क्योंकि कवि ने अपनी कविता में प्राकृत के समस्त रूपों के गुणों का बहुत ही सुंदर चरित्र चित्रण किया है एवं सभी को अपनी उपयोगिता का व्याख्यान किया है। अब आपका पांचवा है, कविता का प्रतिपाद्य साठ सत्तर शब्दों में लिखिए। देखिए पांचवे का आंसर, किरणों का खेल, मैथिली शरण गुप्त जी की रचना। इस कविता में कवि का प्राकृत के प्रति प्रेम उजागर हुआ। सूर्य प्रतिदिन उगकर अपने प्रकाश से सारे संसार को प्रकाश देता है। उसकी किरणों का स्पर्श पाकर सभी जीव जंतु यहाँ तक कि प्रकृति भी खिल उठती है। चारों ओर प्रकाश फैल जाता है और सभी लोग एक नए दिन के साथ अपनी शीतलता के साथ स्वच्छ चांदनी बिखेर देता है, जो तन और मन दोनों को शीतलता प्रदान करती है। कवि बताना चाहता है कि प्रकृति कभी नहीं थकती, निरंतर अपने काम में व्यस्त रहती है। प्रा-, हमें प्रकृति से सीख लेनी चाहिए। ये आपका पांचवे का आंसर था। अब देखिए आपका छठवां है, आशय स्पष्ट करिए। पहला है हरित तृणों की नोकों से, इसका आशय है हरी घास की नाव से। दूसरा है निरानंद है कौन दिशा, आनंद रहित दिशा कौन सी है। तीसरा है नियत नदी नटी के कार्यकलाप, नियत नटी के कार्यकलाप। ये है आपका जो है प्राकृत रूपी नदी के कार्यकलाप। चौथा है शून्य श्याम तनु, अंधेरा रूपी शरीर वह शून्य हो जाता है। फिर गा देखिए, कविता का काव्य सौंदर्य लिखिए।
इसमें आपको हम जो है पहले वीडियो में बताए हैं, उसी का आपको भावार्थ, वही भावार्थ यहाँ पे लिख देना है। फिर आपका घा है, निम्नलिखित प्रश्नों के लिए दिए गए विकल्प में से सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाएँ। चंद्रमा की चंचल किरणें कहाँ खेल रही थीं? आसमान में, चंद्रमा के इर्द गिर्द, जल थल में या पानी में? इसमें इन चारों में से आपको एक सही का लगाना, इसमें आपका गा सही है, जल थल में, इस पे आप सही का निशान लगाएँगे। फिर आपका दूसरा है, स्वच्छ चांदनी कहाँ बिछी हुई थी? इसमें पहला है गांव में, शहर में, पाताल में, पृथ्वी और आकाश में। तो ये आपका घा सही है, पृथ्वी और आकाश में। तीसरा है, मंद पवन के झोंकों से कौन झूम रहे थे? पानी, पृथ्वी, पेड़, चंद्रमा। तो इसका आपका है जो है पेड़, ग आपका सही है, पेड़। फिर आपका है सब चौथा, सबके सोने पर मोती कौन बिखेर देता है? पहला का है चंद्रमा, वसुंधरा, तारे, निशा। इसमें आपका खा सही है, वसुंधरा। फिर आपका पांचवा है, संध्या को क्या कहा गया है? विरामदायिनी, विश्रामदायिनी, आनंददायी या निरा निरानंदायिनी। इसमें आपका जो है का सही है, विरामदायिनी, इस पे आप सही का चिन्ह लगाएंगे। छठवां है आपका, चारु चंद्र की चंचल किरणें में कौन सा अलंकार है? का है यमक अलंकार, खा है उपमा अलंकार, ग है अनुप्रास अलंकार और घ है रूपक अलंकार। इसमें आपका ग सही है, अनुप्रास अलंकार। अब आप देखिए आपका भाषा ज्ञान है, इसमें दो दो समान अर्थ के शब्द लिखने हैं आपको। पहला है अवनि, अवनि यहाँ आपका दो दिया है, पहले में आप लिखेंगे धरा, दूसरे में भूमि। फिर आपका है तरु, इसमें पहले में वृक्ष लिखेंगे, दूसरे में पेड़। फिर है निस्तब्ध, इसमें पहले में आप लिखेंगे मौन।